दोस्तों, क्या आप भी वीडियोस देख देख के थक चुके हैं और अभी तक आपको ये समझ में नहीं आ रहा है कि आपका स्पीकर डिसीजन कैसे परफेक्ट होगा? चाहे आप एक woofer लेना चाहते हैं, चाहे एक subwoofer परचेस करना चाहते हैं या फिर एक स्पीकर परचेस करना चाहते हैं, आपको कुछ चीजें ऐसी पता होनी चाहिए ताकि आप कभी भी कोई भी सामान खरीद के लाओ तो वो गलत ना निकले। और उसके लिए मैं आपको यहाँ पे आज एक डिटेल कंपेरिजन देने वाला हूँ woofer और subwoofer के बारे में। बहुत ज्यादा लोग woofer और subwoofer को एक ही समझते हैं। मोस्टली दुकान पे जाके अगर आप मांगोगे मुझे एक woofer दे दो, मुझे एक subwoofer दे दो, तो मोस्टली आपको एक ही जैसा ड्राइवर देखने को मिलेगा। हमेशा वो आइटम एक ही नाम से बुलाया जाएगा, या तो woofer या subwoofer. और मोस्टली लोग एक ही समझते हैं कि भाई साहब woofer और subwoofer दोनों एक ही होता है। आज मैं आपको यही समझाने वाला हूँ। मैंने बहुत सारी वीडियो के अंदर पहले भी क्लियर किया है कि woofer और subwoofer दोनों अलग अलग कैटेगरी के साउंड ड्राइवर्स हैं और उनके अंदर काफी ज्यादा फर्क है। आज मैं आपको फिर क्लियर करता हूँ। आज मेरे पास कुछ साउंड ड्राइवर रखे हुए हैं तो मैं इनकी हेल्प से आपको इजीली ये क्लियर करूंगा कि एक woofer subwoofer के अंदर आखिरकार सबसे बड़ा फर्क क्या होता है। इसमें मैं आपको पांच पॉइंट यहाँ पे क्लियर करने वाला हूँ। दोनों का जो कोन होता है बहुत ज्यादा अलग होता है, दोनों का जो कोयल होता है बहुत ज्यादा अलग होता है। तीसरी बात, subwoofer का जो डिजाइनिंग होता है और woofer का जो डिजाइनिंग होता है उसमें भी दिन रात का अंतर होता है। आपस में अगर आप इनको बराबर में रख भी देते हैं तो केवल एक साइज ही ऐसी होगी जिसका फर्क नहीं मिलेगा। जैसे कि बात करते हैं, ये आठ इंच का एक subwoofer है, ये आठ इंच का एक woofer है, ये छह इंच का एक subwoofer है और एक ये चार इंच का subwoofer है। इसके अंदर ये आठ इंच का एक woofer स्पीकर है और ये एक subwoofer स्पीकर है। लेकिन इन दोनों के अंदर सबसे मेजर डिफरेंस क्या है वो मैं आपको समझाता हूँ। इसके अलावा आपको दो तीन चीजें और ध्यान रखनी है, जैसे कि जो स्पाइडर होता है, woofer का स्पाइडर और subwoofer का स्पाइडर, बहुत ज्यादा फर्क आता है। अभी मैं आपको जब डिटेल के अंदर इन आइटम को दिखाऊंगा तो उन्हीं के साथ में सब चीजें क्लियर करता हुआ चलूंगा। एक चीज का और सबसे ज्यादा बड़ा फर्क आता है वो होता है मैग्नेट का, मैग्नेट की क्वालिटी का, मैग्नेट की ग्रेड का। woofer का जो मैग्नेट होता है उसका ग्रेड लो भी आ सकता है, हाई भी आ सकता है, तो उससे क्या एनहेंसमेंट होगा, woofer की साउंड क्वालिटी में एनहेंसमेंट होगा, ना कि किसी और चीज के अंदर। और अगर आपका जो subwoofer है उसका ग्रेड बेकार आता है तो ऑब्वियसली साउंड क्वालिटी डिक्रीज होगी, या फिर अगर आपका ग्रेड अच्छा आता है तो साउंड क्वालिटी इंक्रीज होगी। उसी के अलावा मैं आपको एक चीज और बता देता हूँ कि अगर आप एक subwoofer परचेस करना चाहते हैं या फिर एक woofer परचेस करना चाहते हैं तो आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीजें क्या ऐसी है जिनको दिमाग में रख के चलना है। अगर वो चीज आपको नहीं मिल रही है तो आपको हमेशा उसको अवॉइड करना है, कभी भी परचेस करके नहीं लाना है। यहाँ पे एक छह इंच का subwoofer रखा हुआ है, इसके बारे में भी बताऊंगा, थोड़ा सा कोन की क्वालिटी के बारे में भी डिस्कशन करेंगे। यहाँ पे जो कोन है ये पेपर का देख सकते हैं। यहाँ पे जो कोन है ये आपको थोड़ा सा फाइबर वाला डिजाइन देखने को मिलता है, ठीक है। यहाँ पे जो कोन है ये प्लास्टिक वाला देखने को मिलता है, यहाँ पे दोबारा पेपर देखने को मिलता है। तो ये जो अलग अलग क्वालिटी के कोन है, क्या इनसे ऑडियो पे फर्क पड़ता है या फिर ये सारे एक जैसे ही बजते हैं। बहुत चीजें आपको सीखने को मिलने वाली है, डिटेल वीडियो है। तो सबसे पहला पॉइंट क्लियर करते हैं। सबसे पहले अपन इन दोनों के बारे में जो मेजर डिटेल के अंदर फर्क है, जो देखने से पता चलते हैं, उनके बारे में आपको सारा एक्सप्लेनेशन देता हूँ। तो सबसे पहला सवाल मैं आप लोगों से पूछ लेता हूँ, इसके अंदर से woofer woofer कौन सा है, subwoofer subwoofer कौन सा है, वो आप कमेंट करके बता दीजिए, ठीक है। आप ऐसे बता सकते हैं ए बी सी और डी में नाम रख रहा हूँ, आप ऐसे बता सकते हैं डी वाला subwoofer है, ए वाला subwoofer है, बी वाला subwoofer है। आपको एक कमेंट करना कि woofer कौन सा है, subwoofer कौन सा है, ठीक है। अब मैं यहाँ पे शुरुआत कर रहा हूँ। सबसे पहली चीज मैं आपको क्लियर करके चलता हूँ। देखिए, ये एक subwoofer है, ये एक woofer स्पीकर है, ये एक subwoofer स्पीकर है और ये एक subwoofer स्पीकर है।
ये आठ इंच का है, ये भी आठ इंच का है, ये छह इंच का है, ये चार इंच। आखिरकार सबसे बड़ा फर्क कहाँ पे आता है कि भाई ये subwoofer है, ये woofer है, लेकिन दोनों में साउंड क्वालिटी में क्या अंतर रहेगा, दोनों चीजें मैं आपको क्लियर करता हूँ। सबसे पहले बात कर लेते हैं। देखिए ये एक जो subwoofer है, ये यहाँ पे बेस प्रो का subwoofer है और ये कुछ इस टाइप का है। ये बहुत ज्यादा हैवी मैग्नेट के अंदर है, ठीक है। आप ये देख सकते हैं, ये इसका मैग्नेट कुछ इस टाइप का है और एक हाथ से मुझसे ये उठाया भी नहीं जा रहा, इतना इसके अंदर वजन है। और ये बेस्ट प्रो कंपनी का subwoofer आपको देखने को मिलता है। बैकग्राउंड के अंदर मैं आपको दिखा देता हूँ, थोड़ी सी डिटेल की भी इसके अंदर जरूरत पड़ने वाली है अपने को। सबसे पहले आप देख सकते हैं एस डब्ल्यू आठ सौ एक इसका मॉडल नंबर है। आठ इंच का ये subwoofer है और बेस्ट प्रो यहाँ पे मॉडल इन्होंने मेंशन किया है। एक एयर वेंट आपको पीछे की तरफ भी देखने को मिलता है। यहाँ पे R M S slash max power rating लिखा हुआ है, जो एक सौ चालीस वोट है, ये इसका आर एम एस है और ग्यारह सौ वोट इसका पीक पावर है, या फिर मैक्स जो आप पावर कह सकते हैं वो इसका ग्यारह सौ वोट है। और यहाँ पे एक सौ चालीस वोट आर एम एस का ये आपका subwoofer है। और उसी के साथ में यहाँ पे लिखा हुआ है चालीस हर्ट्ज से ये जाता है तीन सौ पचास हर्ट्ज तक का फ्रीक्वेंसी के ऊपर, तो चार ओम इसका लोड है। ये चीज आपको हमेशा ध्यान रखनी है। एक तो जो आपका subwoofer है उसका लोड कितना है, बोले तो इम्पीडेंस कितना है, और दूसरी चीज आपका subwoofer कितने what R M S का है। पीक मैक्स वैल्यू ये सब नहीं देखनी है, आर एम एस कितना है वो आपको हमेशा ध्यान रखना है। तो इसका चार ओम आपका यहाँ पे लोड है और एक सौ चालीस वोट का ये subwoofer है, ठीक है। और आपको मैं दो तीन चीजें और डिटेल के अंदर कंपेयर करने के टाइम पे बताऊंगा। अभी अपन देख लेते हैं इसको, इसके अंदर क्या है। तो आप इसका डिजाइन देख सकते हैं, इसके डिजाइन में और इसके डिजाइन में कितना ज्यादा अंतर है आप यहाँ पे खुद आपके आंखों से देख सकते हैं कि भाई कितना ज्यादा इनकी जो डिजाइनिंग है उसके अंदर फर्क है। सबसे पहला फर्क मैं आपको दिखाऊं अगर आपको नहीं नजर आ रहा हो तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो मैग्नेट है और ये जो मैग्नेट है दोनों का साइज का डिफरेंस तो आप देख ही सकते हैं। यहाँ पे देख लीजिए, ये वाली मैग्नेट देखिए, अब ये वाली मैग्नेट देखिए, ठीक है। आपको लगभग एक दिख रही होगी लेकिन ये नहीं है एक, इनके अंदर बहुत ज्यादा अंतर है। आप देख सकते हैं यहाँ पे, मैं आपको भी स्केल से नाप के भी दिखा दूंगा कितने इंच की मैग्नेट है, कितने एम एम की मैग्नेट है। अब बात करते हैं बास्केट का। बास्केट किसको बोलते हैं, तो जो ये एल्यूमिनियम का डिजाइन है ना पूरा, जिसके ऊपर इसको फिट किया गया या फिर असेंबल किया गया, इसको अपन बोलते हैं बास्केट। बास्केट का डिजाइन देखते हैं। woofer का जो बास्केट होता है वो कुछ इस टाइप का होता है कि उसके अंदर जो ये मैग्नेट है और ये जो कोयल है ना, इसके बीच में कोई एयर वेंट नहीं होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मैग्नेट है, ये कोयल लगी हुई है, इसके बीच में यहाँ पे कोई भी एयर वेंट नहीं है। और यहाँ पे जो स्पाइडर है ये भी आप देख सकते हैं, ठीक है। स्पाइडर कैसे फिट किया हुआ है आप देख सकते हैं। यहाँ पे कितनी जगह खाली है ये भी आप नोटिस कीजिए। ये जो है ना यहाँ पे कितनी जगह खाली है और स्पाइडर अलग तरीके का, कैसा स्पाइडर देखने को मिल रहा है आपको। स्पाइडर जो है अपने लेवल से ऊपर उठा हुआ है, ठीक है। और ये स्पाइडर है कुछ इस टाइप का। ये आपकी दो चीजें हो गई। अब मैं आपको यही चीजें यहाँ पर दिखा देता हूँ। ये जो आपका subwoofer है, सबसे पहली बात तो इसके अंदर आपको मैग्नेट के यहाँ पे एयर वेंट देखने को मिलता है। ये देख सकते हैं ये रहा एयर वेंट आपका यहाँ पे कुछ इस टाइप से, जो कि है आपका कोयल का। यहाँ से अंदर आपको कोयल भी नजर आ रही है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो कोयल है बहुत ज्यादा हीट होती है परफॉर्मेंस के टाइम पे, और हीटिंग से आपका जो मैग्नेट है ये भी कमजोर पड़ता है, कोयल है ये भी बहुत जल्दी डैमेज होने का खतरा बना रहता है। तो यहाँ पे जो एयर वेंट है ये क्या करते हैं, इसको प्रॉपर कूल रखते हैं, हवा का आदान प्रदान यहाँ पे होता रहता है। इसलिए जो subwoofer है इसका जो क्वालिटी है ज्यादा बेटर निकल के आ पाता है। और ये बेसिकली ज्यादा डीप बेस, ज्यादा लो बेस को परफॉर्म करने के लिए बनाया जाता है। तो यहाँ पे ऑब्वियस सी बात है जो ये एयर वेंट है उसका होना बहुत ज्यादा जरूरी है। और अब बात करते हैं इसके स्पाइडर का। तो आप एक बार नजर डालिए इसके स्पाइडर पे। स्पाइडर का जो साइज है वो कितना ज्यादा बड़ा है यहाँ पे आप देख सकते हैं। स्पाइडर जो है लगभग छह इंच का स्पाइडर यहाँ पे लगा रखा है, छह या फिर सवा पाँच साढ़े पाँच इंच का स्पाइडर इसके ऊपर लगाया हुआ है। और यहाँ पे ये इसका कोन देख सकते हैं, कोन पे भी, भी थोड़ी देर में आएंगे, लेकिन स्पाइडर आप देख सकते हैं यहाँ पे छह, यहाँ पे सवा पाँच से साढ़े पाँच इंच के आसपास का स्पाइडर यूज किया गया है। और वहीं पे इसका जो स्पाइडर है वो देख सकते हैं यहाँ पे मुश्किल से चार इंच का स्पाइडर है और उसके अंदर भी जो ये स्पाइडर है ये ऊपर उठा हुआ है और फिर इसका जो मतलब कि डेप्थ है वो क्रिएट हो रहा है। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ पे ऑलरेडी ये डेप्थ जो है वो क्रिएटेड है और उसके ऊपर स्पाइडर को माउंट किया गया है। तो यहाँ पे अप्रोक्स इतनी जो जगह है ना ये जा रही है कोयल के लिए नीचे की तरफ और इतना कोयल का मूवमेंट हो सकता है। और ये subwoofer है, ये देख सकते हैं आप इसका मूवमेंट कितना ज्यादा हार्ड है, ये जो subwoofer का कोन है ये कितना ज्यादा टाइटली प्लेस्ड है। उसका रीजन ये है क्योंकि जब subwoofer लो बेस परफॉर्म करता है तो उसको वापस रीपोजिशन होने के अंदर भी टाइम लगता है और अगर ये कोन हार्ड नहीं होगा, ये सॉफ्ट होगा, रीपोजिशन के अंदर काफी ज्यादा टाइम लगेगा और जो बेस है उसको क्वालिटी ऑब्वियसली वो जो फड़फड़ वाली आवाज है वो आपको सुनाई देगी। उसका भी उपाय है कि ये फड़फड़ वाली आवाज को कैसे फिक्स करते हैं, उसमें मैं आपको वीडियो फ्यूचर के अंदर देने वाला हूँ। अब यहाँ पे आप ये देख सकते हैं ये जो कोन है, आवाज अगर आपको हल्की हल्की से आ रही हो, अब ये जो मूवमेंट है ना ये बहुत ज्यादा हल्का है और ये देख सकते हैं ये जो कोन का क्वालिटी ये देख सकते हैं आप कितना ज्यादा इसका सॉफ्ट कोन है। सॉफ्ट कोन का रीजन क्या है, क्योंकि ये woofer है और इसके अंदर जो लो बेस का फ्रीक्वेंसी वो इतना ज्यादा डिलीवर नहीं होता है। इसके अंदर मिड बेस भी आता है, ठीक है, आपका सिंपल बेस है वो भी आता है और वोकल्स भी आते हैं। तो उसकी वजह से इसको जो है इस टाइप से बनाया जाता है कि ये ज्यादा मूव कर पाए और ज्यादा डीप नहीं जा सकता है। क्यों नहीं जा सकता? क्योंकि इसका डिजाइन इस टाइप का नहीं है। अगर आप ज्यादा इस पर लो फ्रीक्वेंसी दोगे तो इसका कोयल जो यहाँ पर टच होने लग जाएगा और उसके अंदर से कड़ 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 की आवाज आपको आने लग जाएगी। ये मेजर फैक्टर होता है आपका कि आपको एक woofer नहीं सेलेक्ट करना है। अगर आपका जो मेनली डिमांड ही यही है कि आपको डीप बेस चाहिए तो उसके लिए आपको ये जो woofer है नहीं सेलेक्ट करना। और अगर आप subwoofer सेलेक्ट करते हैं तो उसके अंदर आपको बहुत ज्यादा फायदे मिलते हैं। सबसे पहला फायदा ये है कि इसकी जो डेप्थ है बहुत ज्यादा है, तो इसकी वजह से आप कितना भी लो फ्रीक्वेंसी इसके ऊपर देंगे तो ये इजीली हैंडल कर पाएगा। आपका जो subwoofer है कभी भी नीचे टच नहीं होगा। और दूसरी बात जो इसके अंदर से फड़फड़ वाली आवाज है वो नहीं आएगी। और एक चीज सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट वो ये है कि इसका जो कोन का क्वालिटी है वो देखिए और एक इस woofer का कोन का क्वालिटी है वो देखिए, तो इन दोनों में फर्क क्या आता है यहाँ पे आप देख सकते हैं। एक लाइफ का भी फर्क होता है। जो आपका subwoofer है इसके ऊपर यहाँ पे रबड़ का कोन लगाया गया है और इसका जो सराउंड है काफी ऊपर उठा हुआ है नॉर्मल से, ठीक है। और यहाँ पे आपका एक फोम का सराउंड लगाया हुआ है और इसका जो फोम है वो इतना नॉर्मली ऊपर नहीं है, ये नॉर्मली एक सराउंड जो होता है उसी टाइप का है। तो इनमें फर्क क्या है, ये इतना ज्यादा ऊपर उठा हुआ है तो इसका जो मूवमेंट है वो बहुत ज्यादा हो पाएगा और बहुत आसानी से हो पाएगा। लेकिन इसका जो कोन है वो इतना ऊपर नहीं उठा हुआ है तो इसका ज्यादा मूवमेंट नहीं होगा, ये डेप्थ के अंदर भी जल्दी जाएगा और जल्दी ऊपर आ जाएगा। अब इसी के साथ में बात करते हैं अपन इस वाले subwoofer की। तो ये देख सकते हैं ये एक पचास वोट का subwoofer है, ये एक एक सौ चालीस वोट का आप कह सकते हैं आर एम एस subwoofer है और ये एक ओनली पचास वोट का आर एम एस subwoofer है, ठीक है। इसका पीक यहाँ पे कोई मेंशन नहीं है, क्लासिक ब्रांड करके इसका subwoofer है, ठीक है। तो इसमें सबसे अच्छी बात क्या है मैं आपको दिखा देता हूँ। इसके अंदर भी यहाँ पे एयर वेंट नहीं है, लेकिन ये जो स्पेस क्रिएट किया हुआ है ना, ये देख सकते हैं, ये नॉर्मल woofer के अंदर आपको ये स्पेस नहीं देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं नॉर्मल woofer के अंदर यहाँ पे वो स्पेस नहीं है, लेकिन subwoofer के अंदर ये स्पेस यहाँ पे क्रिएटेड है और इसी की वजह से जो कोयल का मूवमेंट है वो ज्यादा हो पाता है। इसकी मैग्नेट देखिए अब आप एक बार, और इस आठ इंच के woofer की मैग्नेट देखिए, ये जो मैग्नेट्स है ये दोनों लगभग सेम है। क्यों क्यों सेम है? क्योंकि इनका गोलाई थोड़ा बहुत उन्नीस बीस है, लेकिन यहाँ पे जो इसका मोटाई है वो उसको कवर कर रहा है, क्योंकि ये हल्की सी पतली है लेकिन ये गोलाई में थोड़ी सी ज्यादा है, ये गोलाई में थोड़ी सी कम है लेकिन ये मोटी ज्यादा है मैग्नेट। तो दोनों का ये जो फर्क है साइज का तो क्लियर हो रहा है। अब ग्रेड का फर्क तो अपन ऐसे जांच नहीं सकते, लेकिन ऑब्वियसली जब ये प्ले होता है तो ये जो छह इंच का subwoofer है ये बहुत ही सफिशिएंट बेस प्रोड्यूस करता है बजने के टाइम पे। और ये जो woofer है ऑब्वियसली ये woofer है और ये subwoofer है, तो इन दोनों का आपस में बेस का कंपेरिजन अपन नहीं कर सकते। लेकिन अगर आप इसी इस छह इंच की जगह पर इस आठ इंच के subwoofer को भी अगर बजाओगे तो ये आपको वो क्वालिटी कभी नहीं दे पाएगा जो आपको ये वाला subwoofer छह इंच में दे देगा। तो एक डाउट आपका और क्लियर होना चाहिए यहाँ पे कि जो साइज है वो मैटर नहीं करता है, आपका जो मैग्नेट का क्वालिटी है, मैग्नेट का ग्रेड है, कौन का क्वालिटी है, ये जो डेप्थ है, ये सब ज्यादा मैटर करता है। अगर आप ऐसा सोच रहे हैं कि आप एक बड़े साइज का ड्राइवर यूनिट ले लेंगे या फिर स्पीकर या फिर woofer subwoofer कुछ भी ले लेंगे तो उससे आपका साउंड क्वालिटी वो ज्यादा हो जाएगा, तो ये पॉसिबिलिटी बहुत कम होती है। क्योंकि आप अगर साइज बढ़ाते हैं तो आपको वोल्टेज भी देखना पड़ता है, उसके रिलेटेड आपके पास में प्रॉपर इंक्लोजर भी होना चाहिए जो उसको उतना वेंट में जगह दे पाए, ताकि वो जो है उसका प्रॉपर एयर प्रोड्यूस हो और उसी हिसाब से साउंड क्वालिटी भी आए। लेकिन अगर ऐसा आप नहीं करते हैं तो आपका जो साउंड क्वालिटी ऑब्वियसली खराब होगा, आपको सेटिस्फैक्टरी ऑडियो नहीं मिल पाएगा। तो दोस्तों बिल्ड क्वालिटी के अंदर जो सबसे मेजर मेजर डिफरेंसेस थे वो मैंने आपको क्लियर कर दिया। अब साउंड ऑडियो के अंदर, क्वालिटीज के अंदर, वोकल्स के अंदर, इन सब के अंदर जो फर्क होता है, मेन मेन फर्क क्या होता है वो भी मैं आपको बता देता हूँ, ताकि आपको एक आइडिया लग जाएगा कि भाई साहब परचेस करना है तो क्यों करना है। सबसे पहली चीज तो आप ये ध्यान रखिए हमेशा, अभी इन सब में से आपको ये वाला सबसे ज्यादा बढ़िया दिख रहा होगा कि हाँ ये तो बहुत ज्यादा दमदार है, ये हमारी सारी साउंड फ्रीक्वेंसीज क्वालिटीज एकदम हैंडल कर लेगा, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर आप देखिए एक एग्जाम्पल लेते हैं, अगर आप इस subwoofer को लेके फिर आगे अपना सारा सिस्टम बनाने की सोचते हैं तो फिर आपको इससे दो गुना, तीन गुना, चार गुना पैसा और खर्चना पड़ेगा। क्यों? इसका प्राइस है तेरह सौ रुपए, अमेज़न पे अवेलेबल है, लिंक आप देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन के अंदर, परचेस करना है कर सकते हैं, बहुत अच्छा साउंड क्वालिटी, उसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन अगर आप ये परचेस करते हैं तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि भाई साहब ये जो subwoofer है ये आपका एक सिंपल छोटे मोटे बोर्ड पर नहीं चलेगा। आप अगर सोच रहे हैं कि मैं एक सिंपल होम थिएटर बोर्ड पे इसको चला लूंगा, नहीं चलने वाला। इसके लिए आपको कम से कम सौ वाट या फिर एक सौ चालीस वाट तक का एम्पलीफायर लेना पड़ेगा जो ट्रू आर एम एस देता है। अब ऐसा नहीं है कि एक सौ चालीस वोट आप केवल, ऐसा नहीं कि आप केवल एक सौ चालीस वोट का एक एम्पलीफायर ले आते हैं तो वो काम नहीं चलेगा। क्यों? क्योंकि आपको एक subwoofer आउटपुट पे एक सौ चालीस वोट का आउटपुट चाहिए। जो क्लास डी एम्पलीफायर आते हैं आपके बेसिकली दो से तीन हजार रुपए के आसपास में क्लास डी आते हैं, जिनके अंदर आपको हंड्रेड वोट आपको अप्रोक्स पावर देखने को मिलती है पर्टिकुलर subwoofer के लिए। आपको उस टाइप का क्लास डी एम्प लेना पड़ेगा या फिर आपको क्लास ए बी एम्प लेना पड़ेगा जो आपको अप्रोक्स हंड्रेड वोट तो निकाल के दे ही पाए इसके लिए। तो जो आपका एम्पलीफायर है वो है subwoofer है, दोनों साथ मिलके एक अच्छा साउंड क्वालिटी निकालेंगे। और अगर आप ऐसा सोचते हैं कि भाई साहब मैं एक सौ चालीस वोट का एक subwoofer ले लेता हूँ, बहुत ज्यादा हैवी ले लेता हूँ और इसको एक तीस चालीस वोट के एम्पलीफायर से चलाऊंगा, ये बजेगा, अच्छा बजेगा, लेकिन आप कभी भी उस ऑडियो से आप सेटिस्फेक्शन नहीं अचीव कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये subwoofer का मूवमेंट पूरा प्रॉपर उसी तरीके से होगा, ये सब कुछ चीजें अच्छी होगी, लेकिन ये subwoofer जो है उतना बेस आपको दे ही नहीं पाएगा जितना आप उम्मीद कर। क्यों? क्योंकि इसको प्रॉपर वाटेज चाहिए। वो अगर आप इसको नहीं देंगे तो ये उतना अच्छा साउंड क्वालिटी कभी नहीं देने वाला है। लेकिन अगर आप इसको हटा के और इसके बजाय एक छह इंच का subwoofer ले लेते हैं, अब ये देखिए एक ये भी ब्रांड ही है वैसे, लोकल ही है और ये भी लोकल ही है, ठीक है। ये बेस्ट प्रो करके है जो एक अच्छे तरीके से तैयार किया हुआ subwoofer है, असेंबल किया हुआ subwoofer है, और ये एक बिल्कुल लोकल तरीके से बनाया गया subwoofer है। लेकिन ये एक पचास वोट का subwoofer है और अगर आप इस subwoofer को लेने की तरफ जाते हैं, एज्यूम कर लीजिए चाहे कोई भी पचास वोट का subwoofer हो, आपको subwoofer woofer का डिटेल मैंने क्लियर किया है। कोई भी अगर पचास वोट का subwoofer है आप उसकी तरफ जाते हैं तो फिर आपको जो आगे एक्स्ट्रा एक्सपेंस करने हैं वो क्या होंगे मैं बताता हूँ। आपको एक ऐसा एम्पलीफायर लेना होगा जो आपका subwoofer आउटपुट पे पचास वोट दे देवे, और ऐसे बहुत एम्पलीफायर मार्केट के अंदर अवेलेबल है जो अप्रोक्स पचास वोट तो निकाल के देते ही हैं लो बेस के लिए या फिर एक subwoofer आउटपुट के लिए। और उसी के साथ में और उसी के साथ में आपको फिर ज्यादा सोचना नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आपके पास एक एम्पलीफायर है जो आपको पचास वोट प्रॉपर आउटपुट दे रहा है लो बेस का, और उसके लिए आपके पास एक ड्राइवर भी है जो कि पचास वोट हैंडल कर पा रहा है। उसी केस में अगर आप एक पचास वोट के एम्पलीफायर से एक सौ चालीस वोट का subwoofer ड्राइवर प्ले करने का सोचेंगे वो पॉसिबल नहीं हो पाएगा। आप सब बना भी देंगे तो भी वो क्वालिटी कभी अच्छी नहीं होगी जो आपको चाहिए। और रही बात यहाँ पे इस woofer की, तो क्या ये woofer सच में बेकार है? ऐसा नहीं है मेरे भाई, ये बेकार नहीं है। इसका जो कह सकते हैं कैटेगरी है वो बिल्कुल अलग है। अगर आप एक subwoofer को एक woofer से कंपेयर कर रहे हैं तो कोई कंपेरिजन नहीं बनता है, क्योंकि अगर आप एक subwoofer को woofer की जगह लगा के चला भी देंगे तो वो चीज आपको कभी ऐसी नहीं होगी जो चाहिए। क्योंकि woofer जो है साउंड के अंदर सबसे मेन चीज क्या होती है, ऑडियो, ट्रेबल और बेस, तीन चीजें होती है। वोकल हो गई आपकी, ट्रेबल हो गई आपकी और बेस हो गया आपका। और सेम चीज subwoofer के लिए भी होती है। लेकिन अब subwoofer के अंदर और woofer के अंदर अंतर क्या आता है, सबसे बड़ा अंतर, ये जो subwoofer है आपका ये कभी भी हाई फ्रीक्वेंसी नहीं निकालता है, मिड फ्रीक्वेंसी बहुत कम निकालता है। अगर इसके ऊपर एक लो पास फिल्टर नहीं है तो ये मिड फ्रीक्वेंसी भी हल्की फुल्की आपको देगा, और अगर लो पास लगा हुआ है तो ये बिल्कुल मिड फ्रीक्वेंसी नहीं देने वाला है। ये ओनली एक लो फ्रीक्वेंसी ड्राइवर है। और बात करें woofer की, तो woofer में आप कोई क्रॉस ओवर लगा भी देंगे तो उसके अंदर से आप क्या फ्रीक्वेंसी काटेंगे, हाइस काटेंगे, मिड काटेंगे या फिर लो काटेंगे? इसके अंदर से कौन सी फ्रीक्वेंसी काटोगे? इसके अंदर तीनों फ्रीक्वेंसी आपकी बराबर चलती है। इसके ऊपर हाइस भी निकलती है, आवाज भी अच्छी खासी आती है और बेस भी ठीक ठाक अच्छा खासा मिल जाता है। क्यों? क्योंकि ये एक सिंपल स्पीकर बॉक्स के लिए तैयार किया गया है। क्यों? क्योंकि ये एक सिंपल स्पीकर बॉक्स के अंदर बजता है और ये बजता है एक ट्यून बॉक्स के अंदर। इसको आप सिंपल के अंदर बजाओगे तो भी ये बच जाएगा। क्यों? क्योंकि woofer है, इसको आपको ट्यून करना पड़ेगा। इसका जो बॉक्स है हमेशा ट्यूनिंग वाला ही चाहिए। अगर ये फोर्टी हर्ट्ज पे ट्यून है तो ये फोर्टी हर्ट्ज पे ही आपका मैक्सिमम बेस दे पाएगा। आप ऐसा मत सोचिए कि भाई ये सिक्सटी पे भी बच जाएगा, फिफ्टी पे भी बच जाएगा, थर्टी पे भी बच जाएगा, नहीं होगा ऐसा। फोर्टी हर्ट्ज अगर आपने ट्यून करके रखा है, चाहे फोर्थ ऑर्डर है, चाहे एटलीस्ट एक पोर्टेड बॉक्स ही क्यों ना है, पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी आने पे ही अच्छा परफॉर्म करेगा, बाकी ये एकदम नॉर्मल प्ले होगा। ठीक है, तो ये चीज आपको दिमाग में रख के चलनी है। और इनके अंदर सबसे ज्यादा डिपेंडेंसी होती है, इससे आगे जो नेक्स्ट कैटेगरी वो इंक्लोजर ही आता है। आपने subwoofer, speaker, woofer, driver select कर लिया तो उनके लिए इंक्लोजर कौन सा खरीदे उसके ऊपर भी डिस्कशन करते हैं। सबसे पहले मैं इस वीडियो को यहाँ पे एंड करना चाहूंगा। नेक्स्ट वीडियो अभी स्टार्ट कर ही रहा हूँ, उसके बाद में जो आपको अगले दो या तीन दिन में देखने को मिलेगी। अब मैं आपको डिटेल समझाता हूँ स्पीकर के अंदर जो आपका पोर्टेड इंक्लोजर होता है, बैंड पास होता है या फिर एक सिंपल सील इंक्लोजर होता है, ये जो ड्राइवर्स है उनके अंदर कैसा परफॉर्म करते हैं। इस वीडियो के अंदर इतना ही रखते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर से करिएगा, कमेंट जरूर से करिएगा। बहुत जल्दी नई अनबॉक्सिंग भी आने वाली है। आपके लिए मैंने काफी ज्यादा अच्छे अच्छे एम्पलीफायर मंगाए हैं, जिसके अंदर एक बेस्ट ट्यूब एम्पलीफायर है, एक क्लास डी एम्पलीफायर है और एक क्लास ए बी भी है, जो कि पॉसिबल हुआ तो बहुत जल्दी आपको देखने को मिलेगा। उसके लिए आपको करना पड़ेगा कमेंट। और मिलेंगे ऐसी किसी और वीडियो के अंदर। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।